जीवन में बहुत ज़्यदा विगना आ रहे हैं, विगना आपके खतम ही नहीं हो रहे हैं, बच्ची आपके कहना नहीं मानते यहां आपकी प्रॉब्लम्स जैसे की खतम होने का नामी ने ले ले लिए कोई उपाय काम नहीं आ रहा है, तो आ रहे हैं विगना हर्ता, गंपति बापा आ रहे है गनेज चतुर्थी पे और ऐसे दिन पर आप क्या उपाई कर सकते हैं इसको हर कोई कर सकते हैं बच्चे से लेकि बुज़र्थ तो बहुत ही आसान उपाई बताने वाली हो और बहुत ही ज़दा एफेक्टिव उपाई तो जरू से आप इसको ध्यान सा सुनि तो गलेज चतुर्थी स्टार्ट हो रही है 7 सप्टेमबर 2024 जो की शनिवार वाला दिन है और जो 11 दिन आएगा वो आएगा 17 सप्टेमबर 2024 ग्यारा दिन गणपति बापा रहते हैं हमारे साथ ऐसे तो हमेशा ही हमारे साथ रहते हैं लेकिन जो फेस्टिवल है इंदरों में मिनाया जाता है अब आपको ईक बहुत ही खास उपाय बताने जारी हूँ अगर बहुत जादा आपके जीवन में बाप्रब्लम कहतम नहीं हो ली बच्चों की शादी नहीं हो रही है बच्चे पड़ाई नहीं कर रहे हैं किसी को एडिक्शन की प्रब्लम है आपका कामकाज अच्छा नहीं चल रहा, आपको रिलेशिशिप में प्रॉब्लम है, कोई भी ऐसी दिक्कते हैं, या मान लो कि आप ही करना चाहते हैं अपने परिवार के लिए, तो यहां पर मैक्सिमम आप तीन इच्छा के लिए कर सकते हैं, वैसे तो मैं कहूंगी आप शॉटलिस करके एक करेंगे तो उतना अच्छा है आपको कॉंसंट्रेशन अच्छा होगा लेकिन नहीं तो मैंने मैक्सिमम आपको तीन इच्छा के लिए बता दियाँ, अब यहां पर मैं आपको दो उपाएं बताने वालियों दो in fact, मैं आपको आपको आप्शन बताने वालियों, इनमें से क करके हमें बहुत ज्यादा अच्छा लगा और आपको connected भी फीलोगा गनेच यतुरती है साथ सप्टेमबर को ठीक है तो साथ नंबर किसे रिलेट करता है रिलेट करता है के तुसे यहां तक की वो spiritual हमारे वेल बिंग से भी रिलेट करता है तो अब आपको क्या करना है आपको साथ नंबर से गन्टपती बापा बनाने है अब आपके मन में सवाल आरोगा कि हमने तो कभी ड्रोइंग किया यहीं हम ये करी नहीं सकते आप जैसे भी हो आप उसको आसानी से बना सकते अगर आप तो उनका चेहरा बना ले, आप चाहें तो पूरी बॉडी बना सकते हैं, यानिकि 7 नमबर आपको पहले लिखना है, और फिर आपको गंद पति बाप्पा रेडी कर ले, अब ये आप तयार करेंगे 7 तरीक, ठीक है, 7 तरीक को आप ये रेडी कर लेंगे, फिर आपको क्या करन बदो है कि ही गंपती बापा मेरी इस इच्छा को पूर्ण करे मैं आपके उपर मेरे चोड़ा है आप अपनी भाशा में लिख लीजे है आपको मैंने का मैकसिमम तीन इच्छा, आप चाहें तो पीछे की तरब भी लिख सकते हैं, आपको नहीं लिखना तो आप केवल बोल दीचीगा, रोज आप कागस को निकालेंगे, रोज आप एक बाद देखेंगे, आप इसको अपना छुपा के रदे, पूजा स्थान पे र अलग से आपको एक पेपर इन दिनों में आपको तयार करके रखना है, अब 11 दिन जब आएगा, यारी कि 17 तारीक को आपको क्या करना है, कुछ आपको चावल या अक्षत आपको ले ले रहे, जो गनपती बापा आपने बनाय थे, उनके ओपर आपको ये चावल रखना है, इस कागस को अच्छे से फोल्ड करना है, आप इसको उसी दिन पे 17 तारीक को ही पानी में या तो विसरजन कर देंगे, या तो आप इसको किसी भी पेड के नीचे या ऐसे ही पेड में मिट्टी के नीचे आप इसको दबा के आ जाएंगे, नहीं समझ मैं है तो घर के गंबल तो आप दोनों कर सकते हैं, आपको क्या करना है, एक सुपारी लेनी है, सुपारी आपके पास पहले के पड़ी होगी, वो भी आप यूज कर सकते हैं, गंगल जल थोड़ा सा छिड़क दीजेगा, दूप में रख लीजेगा, ताकि वो वापस से फ्रेश हो जाएंगे, वही इच्छा, बले आपकी एक है या तीन है, डेली के डेली आप हाथ में होल्ड करेंगे, और आप इसको छुपा के रख देंगे, आपकी मर्जी आप चाहें, तो अगर बत्ती या दिया दिखा सकते हैं, वो आपकी इच्छा के उपर है, नहीं भी दिखाएंगे, केवल अरन के उपर हूं अगराków में थे चाहें आप इसको रख देने हैं, वही आपको क्या करना है, 17 तारीक को आप इस उपारी को लेंगे, आप इनको पानी में विसर्जन कर देंगे, अपने धोड़े अक्षित य चावल, के साथ आप इसको विसर्जन कर देंगे, या तो आप इसको मिट्टी में दबा देंगे जैसे आपने पेपर का मैंने आपको बता है वैसे आपको ये भी करना है आप चाहे तो जैसे कि मैंने बता है अलग-अलग मेंबर अपना भी तयार कर सकते हैं अगर आपके मन में आये तो और हाँ इसके अलावा एक बहुत ही अद्भूत में आपको रेमिडी और एक बताने वाली हूँ जो आपको वापस एक दूसर दूसरे वीडियो में मिलेगी वो भी आप ज़रू से कर लीजेगा लेकिन इसको तो आप ज़रू से कीजेगा और मुझे इसका फीड़बैक ज़रू से दीजेगा कि आपको कैसा लगा और मैं इश्वर से यही प्रातना करूंगी कि जिसके जीवन में जो भी तकलीफे हैं वो दूर हो जाए और आपके जीवन में केवल खुशिया ही खुशिया है बस उसी विश्वास के साथ मैं आपको यह रेमेडी बता लिए हुआ उम्मीद करते हूं कि आपकी तकलीफे भी ज़रू से दूर होगी तो वीडियो को शेयर किजेगा ताकि बाकी लोगों को भी इससे जानकारी मिल पाए उनकी तकलीफे दूर हो पाए आप मुझे Facebook, Instagram पर follow कर सकते हैं अगर आप इस तरह के वीडियो जहां पर देखना चाहते हैं हमारे चैनल पर मंतरस भी देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं तो हम मिलेंगे अगरे वीडियो में तक तक आप मस्तरे खुश्रे इश्वर करें कि आपकी हर इच्छा पूरी हो नमस्कार ओम गंगंपते नमा